हेलो एवरीवन, जैसा कि हमने पहली वीडियो में क्लास सेवेंथ की English NCERT Honeycomb के चैप्टर फर्स्ट थ्री क्वेश्चन के पार्ट वन का हिंदी ट्रांसलेशन किया था, आज हम उसी पार्ट फर्स्ट के Word Meaning और Comprehension Check करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है मैसेंजर। मैसेंजर यानी कि दूत, a person who carries a message, जो कि संदेश पहुंचाता है उसे दूत यानी कि मैसेंजर कहते हैं। A person who lives in seclusion from society, यानी कि जो समाज में एक सोसाइटी में नहीं रहता उसे तपस्वी या हर्मिट कहते हैं। थर्ड वर्ड है काउंसिल यानी कि समिति, a group of people who come together to consult और मेक डिसीजन, यानी कि लोगों का एक समूह जो साथ में इकट्ठा होता है कोई डिसीजन लेने के लिए, कोई कंसल्टेशन देने के लिए। फोर्थ वर्ड है स्पेड यानी कि फावड़ा या फिर कुदाली कहते हैं। फिफ्थ वर्ड है प्रीस्ट यानी कि पंडित या पुजारी। सिक्स्थ वर्ड है मैजिशियन यानी कि जादूगर। सेवेंथ वर्ड है काउंसलर यानी कि सभा का सदस्य। जैसे कि हमने थर्ड वर्ड देखा है काउंसिल यानी कि समिति, वैसे ही काउंसलर, उसी समिति का जो सदस्य होगा उसको काउंसलर कहेंगे, जो कि सलाह देगा। एट्थ वर्ड है सोल्जर यानी कि सिपाही या फिर सैनिक कह लो। नाइन्थ वर्ड है किंगडम यानी कि राज्य या फिर साम्राज्य कह लो। टेंथ वर्ड है विजडम यानी कि बुद्धिमत्ता या फिर ज्ञान। चलिए अब पार्ट फर्स्ट का Comprehension Check करते हैं। Why did the king want to know answers to three questions? राजा उन तीन सवालों के जवाब क्यों जानना चाहता था? Answer, the king was eager to know the answers to the three questions because of a thought that came to his mind that he would never fail if he knew the answers to the three questions. राजा उन तीन सवालों के जवाब इसलिए जानना चाहता था क्योंकि राजा के दिमाग में ये विचार आया था कि अगर उसे इन तीन सवालों के जवाब पता होंगे तो वह ज़िंदगी में कभी भी फेल यानी कि कभी भी असफल नहीं होगा। दूसरा क्वेश्चन है, messengers were sent throughout the kingdom, यानी कि जो मैसेंजर्स दूतों को किंगडम यानी कि जो राजा का जो राज्य था वहाँ पे क्यों भेजा गया था? पहला ऑप्शन है टू फेच वाइज मैन यानी कि बुद्धिमान व्यक्तियों को लाने के लिए। दूसरा ऑप्शन है to find answers to the questions, सवालों के जवाब जानने के लिए। तीसरा ऑप्शन है to look for the wise hermit, एक बुद्धिमान तपस्वी को ढूंढने के लिए। फोर्थ ऑप्शन है to announce a reward for those who could answer the question, यानी कि जो उन तीन सवालों के जवाब दे सके उनके लिए इनाम की घोषणा करने के लिए। तो इन चारों में से सही जवाब है option four, to announce a reward for those who could answer the questions. राजा ने राज्य में दूतों को इसलिए भेजा था ताकि वह इनाम की घोषणा कर सकें उनके लिए जो कि तीन सवालों के जवाब दे पाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और भी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर करें और कमेंट सेक्शन में इस वीडियो से रिलेटेड या इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पढ़ाई को आगे जारी रखने के लिए। Thank you.